पूलों से सजावट के बात ही कुछ और होती है शादी जैसे समारों हो, घर, होटल या दफ्तर में कोई काक्रम हो या मंदिरों वो अन्य किसी जगह की सजावट प्रकृतिक फूलों से की गई सजावट ही लोगों को सबसे जादा पसंद आती है और इसलिए एक से एक खुबसूरत सजावटी फूलों के डिमांड हर रोज बढ़ रही है और इसे के साथ बढ़ रही है फ्लोरी कल्चुरिस्ट के डिमांड यानि जो फूलों की खेती करना जानते है फूलों की खेती ना सिर्फ आपको सुकून देने वाली खेती है बलकि ये शांदार कमाई करने का भी एक बढ़िया जरिया बनकर उबरा है अगर आप चाहते हैं कि एक्सपोर्ट किये जाने वाले या अपने देश में इस्तिमाल होने वाले सजावटी फूलों की खेती कर खूब कमाई करें तो आज ही जॉइन करें फ्लोरी कल्चरिस्ट का ये कोर्स आईए अब आपको बताते हैं इस कोर्स में आप क्या सीखेंगे इस कोर्स में आप फूलों की खेती के सभी होनर सीखेंगे मसलन जमीन कैसे तयार करें, सोयल ट्रीटमेंट और नर्सरी कैसे हो जमीन तयार करने और ट्रांस्प्रेंटेशन के दोरान किन चीजों का ध्यान रखना है आप सीखेंगे फूलों की फसल को उगाना और उसका ध्यान रखना जैसे फसल लगाने के विधी कौन सी हो बुआई, जमीन का परिक्षन, खाद या निउट्रियंट कब और कैसे दे सीचाई कटाई के साथ पेस्ट कंट्रोल और निउट्रियंट मानेजमेंट कैसे किया जाए फूलों के तयार फसल की कटाई कैसे करें उसकी कटाई के अलग-अलग तरीके क्या है कटिवी फसल की देखभाल, उसका भंडारन और ट्रांस्पोर्टरसन करना भी इस कोर्स में आप जान पाएंगे आप सीखेंगे फूलों की खेती के दौरान परियावरन की सुरक्षा और स्वास्त का बिध्यान कैसे रखा जा सकता है तो देर न करें, अभी जॉइन करें फ्लोरी कल्चरिस्ट का ये कोर्स और सवारे अपना भविश्य